हरे कृष्णा हमारे कारेक्रम में आप सभी का हर्दिक स्वागत है हमारे वक्ता है श्रीमान कृष्ण सुदावा प्रभुजी प्रभुजी का जन्म हरिद्वार में एक वैश्नो परिवार में हुआ उन्होंने विगन और लेह कॉलेज दिल्ली से ग्राफिक डिजाइनिंग में डिग्री प्राप्त की है प्रभुजी ने इस कौन के संस्थापकाचार भक्ति व्यदान्त स्वामी श्रील प्रभुपाद के प्रियशिष्य परम पूज्य सुभाक स्वामी महराच से सन 2008 में बीक्षा प्राप्त की वदिल्ली में इस कौन के पूर्वी कैलाश मंदिर में रहते हुए पांच वर्षों तक यूवकों के मद्ध प्रचार कारे किया वश्चात एक वर्ष के लिए प्रभुजी अखिल भारतिय पदयात्रा में शामिल हुए तदंतर उन्होंने साथ वर्षों तक संकीर्थन करते हुए ब्रहमन किया वर्तमान में प्रभुजी विद्धार्तियों के लिए ऑनलाइन कारक्रमों का आयूजन करते हैं तो आएए श्रिमान कृष्ण सुदामा प्रभुजी के श्री मुक से धन्यवाद हरे कृष्णा हरे कृष्णा पिछले एपिसोड में हमने यहां तक सुना कि बलराम जी ने रुकमी का वद किया और उसके बाद वापस द्वार का नगरी लोटते हैं रोचना और अनिरुद्ध के साथ तो इसके पस्चात भगवान बलराम जी की बड़ी उतकन इच्छा हुई कि ब्रिंद वन की और प्रस्थान किये बहुत सालों के बाद भगवान बलराम जी व्रिंदावन वापस आये और सभी व्रजवासी बलराम जी को देखके बहुत ही प्रसन्द हुए मानों उनकी जान में जान आ गई और वापस जिंदा हो गए तो सबसे पहले माताय शुदा और नंद मह किया और नंद महराज के साथ बाठचीत करते हुए नंद और यसुदा ने बहुत जिग्यासा किया कि तुम लोग कैसे हो इतने सालों के बाद तुम लोग आये हो हमसे मिलने कृष्ण तो अभी भी द्वारका में है क्या वो ठीक है क्या वो कुशल मंगल है क्या वो खुश है क्या वो हम सभी को याद करते हैं या हमें भूल गए है बच्पन में हमने बहुत लाड़ प्यार से उसको अपने बेटे के समानी पाला पोसा बढ़ा किया तो क्या वो अभी भी याद करते हैं हमको तो भगवान बलराम जी ने सभी खबरें बताएं कि इस प्रकार से भगवान कृष्ण चारो तरफ विजई हैं और द्वार का नगरी स्थापित किये हैं असुरों का वद कर रहे हैं और संसार को एक अच्छा स्थान बना रहे हैं धर्म का पुनर स्थापन कर रहे हैं तो बाकी जितने गौाले थे जो बलराम जी के समान उमर के थे वे सबी गले मिले और जो बड़े थे बलराम जी ने उनके चरेंस पर्ष किये और जो छोटे थे वे बलराम जी के चरेंस पर्ष किये इस प्रकार से सबी आंसु आएं आखों में और पुराने यादे ताजा उसके बाद गोपियों ने बलराम जी से एकांत में मिला और वे बहुत ही दुखी थी तुरंक उनके आसु बहने लगे और जिग्यासा किये क्या कृष्ण हमको याद करते हैं हमें तो एक पल ऐसा याद नहीं है जब हम कृष्ण को भूल गए हम हमेशा याद करते हैं कि कृष भूल गए हमने क्रिष्ण के लिए क्या नहीं भूला क्रिष्ण के लिए क्या नहीं त्याग किया हम अपने पती हम अपने बच्चों अपने परिवार समाज में नाम यह सब कुछ त्याग करके भगवान क्रिष्ण को प्रसंद करने के लिए दोड़े दोड़े आते थे और हमारे साथ प्रेम किया और हमको यहाँ पर छोड़ के चले गए तो दूसरी गोपी बोली कि हाँ हमको तो वो छल कर सकता है क्योंकि हम तो साधारन ग्वालिन हैं गाओं की लड़कियां हैं हम इतनी बुद्धिमान नहीं हैं हम नहीं समझ पाए कि उसकी छल चातुरी थी जो हम मेरे को नहीं लगता कि कौश्ण है इस परकार से स्त्रियों को मुलक बना सकते हैं वहाँ पर तो पागल्पन में घो few ann के कारण इस आलाप कर रही है बलराम जी उनके दुख को समझ पाएं और उनके हिर्दे तरस खाके वे उन्हें कुछ शांतना देने का प्रयास करते हैं हर रोज बलराम जी कृष्ण की अलग-अलग लिलाएं सुनाते थे कृष्ण के कारणा में सुनाते थे किस प्रकार से भगवान कृष्ण ने दौार का नगरी स्थापित किया रानियों से विवा किया उनके संताने हुई और किस प्रकार से और भी बाकी लिलाएं बर्णन किये ये सब लीलाय सुनके गोपियों को कुछ शांत ना मिला, कुछ आनंद आया तो इस प्रकार बलराम जी को बड़ा आनंद आया ब्रिंदावन में रहके और ब्रजवासियों को आनंद देने के लिए बलराम जी दो महिने के लिए ब्रिंदावन में निवास किये इसके पस्चाद भगवान बलराम जी वापस दुआरका नगभी लौटते हैं और भहुमासुर इंद्र के चत्री वरुन के चत्री इंद्र के अधिति माता के कुंडल और भी उत्पात मचाते हैं ये सब चोरी करते हैं तो भगवान कृष्ण ऐसे भहुमासुर से लड़ने ज जाओ अपने पिताओं के पास, लेकिन वे सारे राज कुमारियां रोते भी बोलें कि अब तो कोई हमें स्विकार नहीं करेगा, इस संसार में हमारा कोई नहीं है, ना तो हमारे पिता हमको स्विकार करेंगे, ना हमें कोई पत्नी रूप में कोई स्विकार करेगा, क्योंकि हम दूशित हैं किसी और पूरुष के हाथ हों हम किसी और ने स्पर्ष कर चुका है हमारा तो भगवान कृष्ण बोले अब मैं क्या करूँ फिर आप जाईए अपने घर तो सभी ने यही रोके प्रार्टना किया कि जिसका कोई नहीं है उनके लिए आप है आप दीन द्याल हैं दीन बंदू हैं तो हम आपके शरण लेते हैं कृप्या आप ही हमें अपने पत्मी के रोप में स्विकार करें तो यह वास्ता में पिछले जनम में बहुत महान रिशी मुनिया थे दंड़कारने के और भगवान राम चंद्र के को देख के वे समझ पाए कि यह साक्षाद भगवान है और वे उनकी दास्या बनने का प्रार्थना किये लेकिन भगवान राम ने बोला कि इस लीला में मैं मर्यादा पुरुशुत्तम हूँ अगले अवतार में मैं तुम सभी को अपने पत्नी रूप में स्विकार करूंगा तो यह सभी राजकन्या की रूप में आई और इस प्रकार भगवान कृष्ण ने उन्हें सहारा दिया उन्हें अपने पत्नियों की रूप में स्विकार किया द्वार का नगरी जाके 16,100 सोने के महल भी बना है जिसमें उन सब वेसबरानिया रहने लगी इस घटना के बाद बहुमासुर का एक मित्र था जिनका नाम था दुविद दुविद एक गुरिल्ला था एक बंदर था वानर और उन्हें बहुत कष्ट हुआ कि उनके मित्र को इस प्रकार मारा गया तो कृष्ण बलराम से बदला लेने के लिए वे बार बार दुवार का नगरी में आते थे और आसपास के गाउं में उत्पात मचाते थे कभी किसी एक घर को जलाते थे बलातकार करके थे उनके साथ तो इस प्रकार से काफी उत्पात करने के बाद एक दिन बलराम जी के साथ भी वे उत्पात करने लगे एक बार बलराम जी रैवतक नामक परवत पर कुछ स्रीयों के साथ कुछ यूवतियों के साथ लीला कर रहे थे और उस समय वारुनी के नशे में थे और वे नृत्य और गान का आनंद उठा रहे थे उस समय देवित गुरिला उदर आकर पेड़ों पे कूटता गया और पेड़ों को हिला हिला के किला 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 इस प्रकार के आवाजें निकाल रहा था पेडों की घर्शन से आवाज आ रही थी बलराम जी को थोड़ा सा परिशानी हुई लेकिन नजर अंदाज किये कोई बंदर जंगल में उत्पात मचा रहा है लेकिन देवित गूरिला का हिम्मत और बड़ा और वे आके उन स्त्रियों के साथ मजाक करने लगे उनके साथ बद्दे चैरे बनाके उन्हें हसाने लगे और दीरे दीरे अपने निमने अंगों को भी प्रदर्शित करने लगे ये देखके बलराम जी को क्रोध आया तो उन्होंने एक पास में पत्थर उठाके उसको फैंक दिया भगाने के लिए लेकिन इसके बाद दिवित गुरिला नीचे कूद गया और बलराम जी के वारूनी के बर्तन को चोरी करके ले गया बलराम जी को क्रोध आया और बलराम जी समझ गए ये इस तरीके से एलातों के भूत बातों से नहीं मानेंगे तो बलराम जी अपना गदा उठाके युद्ध के लिए तयार हुए तो दूसरी और दुविद गुरिला भी एक पूरे मोटे पेड़ को खाड़के अपने भाले के रूप में इस्तमाल किये और दोनों में घमासान युद्ध प्रारम्ग हुई बलराम जी अपने भाले से प्रहार कर रहे हैं और दूसरी और दुविद गुरिला पेड़ के साथ बड़े पेड़ के तने से प्रहार कर रहे हैं और बार बार उनका जो पेड़ है वो तूट जाता है बलराम जी के गदा के सामने तो तुरंट वे नया पेड उखाडते हैं और इस प्रकार कई दिनों तक काफी समय तक इस प्रकार से युद्ध चलता रहा एक समय ऐसे आया जब सारे जंगल के पेड उखड चुके थे और बलराम जी के भाले से तूट चुके थे तब दिवित गुरिला ने बड़े बड़े पत्थर उठाके बलराम जी की और फैंकने लगे बलराम जी को खोशिश किये मारने का तो बलराम जी भी मजा के मूड में एक एक करके भाले से अपने गदा से उन सबी पत्थरों को मारते गए जिस प्रकार हम गेंद के साथ खेलते हैं बल्ला के साथ क्रिकेट खेलते हैं तो उसी प्रकार बलराम जी भी बड़े पत्थरों के साथ खेल गए थे तो ऐसे करते करते सारे पत्थर भी खतम हो गए जंगल के सारे पेड़ और सारे बड़े पत्थर खतम हो गया बलराम जी ने चूर कर दिया उन सबको तब दुविद गुरिला अपने मुश्टिक प्रहार किया अपने हाथों से बलराम जी के छाती में जोड से मारा लगातार तो इसके बाद बलराम जी को बहुत गुश्चा आया बिना समय बरबाद किये बलराम जी न अपने गदा से एक जोर से यहाँ पर दिविद गुरिला के कंधे पर दे मारा और तुरंत उसको चक्कर आया दिविद गुरिला को और वो गिर गया और खून की उल्टियां करने लगा और उसके बाद प्राण त्याग दिये तो इस वरकार दिविद गुरिला का अंत किया भगवान बलराम ने जब बलराम जी की छोटे वहन सुबद्रा का विवा का उम्र हो गया तब भगवान बलराम जी उनका विवा दुलियोधन के साथ तैय कराना चाते थे लेकिन सुबद्रा की इच्छा थी कि वे अर्जुन के साथ विवा करें उस समय अर्जुन वनवास में थे और वे तीर थ्यात्रा में निकले हुए थे तो वे प्रभाश शेत्र में द्वार का नगर में आए हुए थे और एक सन्यासी का रूप धारण करके वे बार बार प्रयास कर रहे थे किस प्रकार सुबद्रा से मिला जाए उसी समय बगवान बलराम जी हर रोज अलग-अलग सन्यासी को अपने घर बुलाया करते थे भोजन के लिए सेवा के लिए तो एक दिन वे अरजुन को भी बुलाये जो सन्यासी रूप में थे और अरजुन जब आये घर में तो सुबद्रा भी महाँ पे थी पस्तित तो अरजुन जो है सुबद्रा की और देखते ही रहे गए वो बार-बार खाने की और ना देखके सुबद्रा की और देखते रहे और सुबद्रा भी अरजुन को देखके बहुत प्रभावित हुई वे प्रेम करने लगी अरजुन से अर्जुन का भी प्रेम सुबद्रा के लिए था तो इस घटना के बाद एक दिन अर्जुन ने वसुदेव और देव की जो सुबद्रा की माता पिता हैं उनसे आग्या लिया कि मैं आपकी बेटी से विवा करना चाता हूं और मैं उन्हें अफरेंट कर सकता हूं आपका आग्या है इच्छा है तो वसुदेव और देव की ने अपनी सहमती दी ठीक है आप कर सकते हैं और एक दिन जब सुबद्रा का विवा होने वाला था उसी समय अर्जुन ने सुबद्रा का अफरेंट किया तब भगवान बलराम जी को बहुत क्रोध हुआ कि ये अर्जुन इतना धूर्थ है कि सन्यासी का रूप धारण करके वो मेरे घर में आया मैंने उसकी सेवा की खाना परोसा और उसने मेरे भेहन को चोरी करके विवा किया अफरेंट किया उसको मैं नहीं छोड़ूँगा तो भगवान कृष्ण जो अर्जुन के बहुत प्रिय सखा हैं वे अर्जुन को बचाने के लिए बलराम जी के पैरों में गिर गए और उनसे शमा मांगे अर्जुन के और से बोले कि नहीं बड़े भाई आपको मालुम नहीं है सुबद्रा का भी इच्छा था अर्जुन से विवा करने का दोनों का परस पर प्रेम था अपस में लेकिन वे कभी आपको बतानी पाईं लेकिन सुबद्रा की इच्छा थी कि वे अर्जुन से ही विवा करें तो इस बात को सुनके बलराम जी शान्त हुए और खुश हुए बलराम जी को बहुत अच्छा लगा और यदि सुबद्रा खुश है तो मैं भी खुश हूँ तो बलराम जी शान्त हुए और स्वयम उन्होंने बहुत बड़ा एक डावरी यानि दहेज भेजा बहुत सारे सैनिक गोडे सोना चांदी और बहुत सारे सैनिक इस प्रकार से दहेज दिया बलराम जी को सुबद्रा के साथ विवा होने पर एक और घटना है जब दुर्योधन की बेटी बड़ी हुई जिनका नाम लक्षमना था तो दुर्योधन ने उनके लिए एक सोयमबर का आयोजन किया उस सोयमबर में दूर-दूर से अनेक राजाएं आये थे शत्री आये थे और लक्षमना को अपना पती चुनने का मोका मिलता साथ में भगवान कृष्ण का पुत्र सांब जिनका माता जांबवती थी वे भी उस आयोजन में आप होचे थे तो सांब को बहुत इच्छा हुई कि मैं लक्षमना का साथ विवा करना चाहता हूँ लेकिन लक्षमना चाती नहीं थी सांब से विवा करना लक्षमना अपना वर ढूंड रही थी लेकिन साम्ब ने जबरदस्ती करके लक्षमिना को अफरंड किया और वहां से ले जाने का कोशिश किया तो उस बीच सभी कुरू वंच ने आयोजन किया कि साम्ब को रोका जाए लक्षमिना का बिलकुल इच्छा नहीं है और साम्ब इस प्रकार से हमारे आखों के सामने ही हमारे बेटी को चोरी करके लेके जा रहे हैं तो पांच महारतियों का दल बना जो की साम्ब का सामना करेंगे और लक्षमिना को बचा करके वापस लेके आएंगे वे पांच महारतियों थे कर्ण, यग्यकेतु, शाल, भुरी और स्वयम दुर्योधन ये बहुत ही शक्ती शाली थे और अकेले ही हजारो हजारों सैनिकों से युद्ध करने में सक्षम थे तो ये पांचों ने दल बना के साम्ब को रोकने का प्रयास किया और रस्ते में साम्ब को रोका और उनको ललकारा युद्ध के लिए साम्ब ने बहुत वीरता से युद्ध की, लेकिन पांच महारतियों ने एक साथ मिल करके साम्ब को हराने का प्रयास किया एक ने उनके घोड़ों को मार दिया, दूसरे ने उनके चालक को मार दिया, तीसरे ने उनके रत को तोड़ दिया और चोथे ने उनके धनुष के जो प्रत्यंचा था उसको तोड़ दिया, काड़ दिया तो इस प्रकार से पांचों लोग साम पे हावी हुए हाला कि साम ने बहुत ही दक्षता से युद्ध किया और पांचो प्रसन हुए साम के कौशल से लेकिन फिर भी लक्षमिना के बचाने के लिए उन पांचो ने चल करके साम को बंदी बनाया और वापस हस्तिनापुर लेके आये जब कृशन और बलराम को ये बात पता चली कि साम को बंदी बनाया है तो वे महाराज उग्रिसेन से विचार विमश करके कुरू राष्टर पर हमला बोलने को तयार हो गए या तो साम को छोड़ा जाए वापस दिया जाए नहीं तो फिर हम युद्ध करेंगे तो भगवान बलराम जी की इच्छा हुई कि इस युद्ध को टाला जाए क्यों ये दोनों परिवार जो की आपस में अच्छे संबंद है क्यों इनके संबंद को बिगाड़ा जाए क्यों लोगों की हत्या की जाए और कोशिश किया जाए शांती दूद बनके बलराम जी जाकरके एक बार कुरू राष्ट से बात करने को तयार हुए तो उग्रसेन महाराज से आग्या लेकरके और कुछ योग्य ब्रामणों के साथ और कुछ यदू जो वृद्ध यदूवंस के लोग थे उमर के लोग थे बुद्धिमान उनको लेकरके उध्धव के साथ भगवान बलराम जी गए हस्तिनापूर की और हस्तिनापूर की बहार बलराम जी ने अपना शिविर लगाया और उध्धव को भेजे कि आप जाके महाराज दितराष्ट को निवेदन करें कि हम मिलने आए हैं हमसे आके मिलें बात करें तो अगले दिन दुर्योदन और महाराज दितराष्ट और सारे सारे गौरव आए और बहुत प्रसंद हुए बलराम जी का स्वागत किया बलराम जी का अर्ग्य पान कराया उनका आर्थी करने दे बाद बताये क्या प्रस्तावना है या क्या बात करना है आपको तो बलराम जी बहुत गंबीर हो के बोले कि देखिए मैं दोनों पक्षों के हित के लिए बता रहा हूं कि आपने जिस प्रकार सांब का छल पूरवक सांब को बंदी बनाया है और उसको यहाँ पर गिरफतार करके रखाये ये युद्ध का कारण बनेगा और युद्ध की तैयारिया हो रही है मैं चाहता हूं कि युद्ध को टाला जाए क्यों बिना कारण से युद्ध हो तो इसलिए अच्छा यही होगा सुनी तो बहुत ही क्रोधित हुए और बहुत अहंकार में आके बोले यादवों की बुराई करने लगे बोले कि हमारे कारण ही यादव लोग आज शक्ती में है हमसे इन्होंने विवासंबंद बनाया है यादवोंने कौरवों के साथ और उस कारण से ये सोचना की अब ये बराबर हो चुके है कौरवों के हमारे दया पे जी रहे हैं ये हमने उनको राजी करने के लिए स्थान दिया है और हमने उनको अवसर दिया कि वे राज जिन्न धारन करें सफेज छत्री और सिंगहासन पे बैठना और चंवर का इस्तमाल करना ये केवल हमारे अधिकार है लेकिन हमारे दया पर इनको भी हमने इस्तमाल करने दिया लेकिन ये देखो ये जूते का स्थान हैं ये लोग लेकिन अभी आके ये मुकुट के स्थान में बैठना चाते है कि हमसे भी बढ़े बनना चाहते हैं, हमको आके यह बताना चाहते हैं क्या करना है, क्या नहीं करना है, तो इस प्रकार से बहुत निंदा किये, बहुत अपमान किये, यदुवंच का बलराम जी किया, और बलराम जी सहन करते रहे, लेकिन जब बहुत ज़्यादा हो गया, तब कुरू जो हैं वापस अपने हस्तिनापूर गए तो बलराम जी को पीछे से क्रोध बढ़ता गया बढ़ता गया और उन्हें बहुत क्रोध आया फिर उनसे रहा नहीं गया वे भी बोलने लगे ये लोग अपने आपको क्या समझते हैं ये जानते नहीं है कि वो जबर्दस्ती प्रिथी पे लागे इस्तमाल कर रहे हैं भगवान इंदर भी देवता इंदर भी उनको रोक नहीं पाएं और ये लोग ऐसे बरताब कर रहे हमारे साथ क्या ये भूल चुके हैं कि भगवान कृष्ण ही परम भगवान है इस प्रकार के धूरत हैं ये लोग इनका तो और कुछ होनी सकता ये लातों के भूत हैं बातों से नहीं मानेंगे और बलरान जी का क्रोष बढ़ता गया उन्होंने फिर से यही किया अपने हल से उन्होंने ये सोचा कि अभी मैं तुमारे तुम हस्तिनापूर में रहकर तुम बड़े घमंडी बन चुके हो तुमारे घमंड का कारण में अभी नश्ट करता हूँ पूरे हस्तिनापूर को मैं गंगा में डुबाता हूँ और अपने हल से हस्तिनापूर में जोड से मारे और उसको खींचने लगे अपने तरफ तो इतने में पूरे हस्तिनापूर में बहुत उथल पुथल होने लगा भूकम पाया, पूरा शेहर हिलने लगा और गंगा जी का पानी उस समय अब यमुना जी भैट्टी है दिल्ली के पास हस्तिनापूर लेकिन उस समय गंगा जी के नाम से देखी है हिमाले से आते हैं तो उसना गंगा नाम से जाना जाता था तो गंगा जी में डुबा दूँगा तो गंगा जी जो है वो आने लग गई हस्चिनापूर के अंदर और सभी कुरु राष्ट के जो मुख्य लोग थे दुर्योदन थे और महाराज जितराष्ट थे सामब और लक्षमना को सामने रखते हुए वे आये बलराम जी से प्राटना किये कि आप ही परभगवान है हम भूल चुके थे और हम ने गलती की जो आपके निंदा किया आपके बात को स्विकार नहीं किया लेकिन हमें शमा करें अभी हम आपके शर्णागत हैं आप अपने पोत्र और उनके पत्नी लक्षमना को आप स्विकार करें सामब को और आप वापस दौर का नगरी प्रस्थान करें तो शत्रियों में इस प्रकार से होता है जब विवा होता है तो जो लड़की वाले हैं वो लड़के वालों के साथ मजाग करते हैं और वे देखना चाहते ह इतना शक्ति है उनमें, जो हमारा दामाध है, उनका कितना शक्ति है, उनके परिवार का कितना शक्ति है, तो इस प्रकार से ये लीला कटित हुई, तो इसमें कोई हिरानी की बात नहीं है, ये शत्रियों में आम है, साम्ब और लक्षमिना का विवा उदर ही हुआ, को और लक्षमना साम के साथ बलराम जी वापस द्वार का नगरी को प्रस्थान करते हैं तो आगे की लिलाएं अगले बार हम सुनेंगे बलराम जी की दिवे लिलाओं में हरे कृष्णा ऐसे ही और भक्ती मय कारिक्रमों के लिए देखिए हरे कृष्णा टेलिविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अत्वा डीटी एच ऑपरेटर से संपर करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें 7666-839-839